अध्याय छः, जापान में रहने वाले लंबी आयु के लोगों की सीख। आनंदित और लंबी आयु के लिए जापान के रीति रिवाज और कहावतें। ओगिमी पहुँचने के लिए हमें तकरीबन तीन घंटे लगे। पहले विमान से यात्रा करके टोक्यो से नाहा जाना पड़ता है, जो ओकिनावा की राजधानी है। कुछ महीने पहले हमने उस गाँव की मुखिया को फ़ोन करके अपने आने का प्रयोजन बताया था। वहाँ के सबसे लंबी आयु के लोगों से मुलाकात करने की इच्छा भी हमने ज़ाहिर की थी। काफ़ी चर्चा करने के बाद हमें सहमति मिली। तब हमने उसी गाँव के नज़दीक एक कमरा भाड़े पर लिया। किताब का काम शुरू करने के तकरीबन एक साल बाद हम ऐसे लोगों के बीच पहुँचे जो सबसे लंबी आयु के लोग थे। हमें महसूस हुआ कि जैसे वहाँ पर समय थम सा गया था, रुक गया था, क्योंकि वहाँ के लोग आज अभी यहीं वाली भावना में ही जी रहे थे। ओगिमी में आगमन। नाहा से दो घंटे ट्रैफ़िक के बीच में से यात्रा करने के बाद हम कम भीड़ वाले इलाके में पहुँचे। हम जिस रास्ते से जा रहे थे, उसके एक ओर समुंदर था और दूसरी ओर जानबारू जंगल से भरा हुआ पहाड़ था। अठवंजा क्रमांक के रास्ते जाते हुए हम नागो पहुँचे, जहाँ पर ओकिनावा ओरियन बियर बनाई जाती है। इस मार्ग से जाते हुए पहाड़ के बाजू में छोटे छोटे घर और दुकानें देखने को मिल सकती है। छोटी छोटी दुकानों को पार करके हम ओगिमी नगर पालिका के पास पहुँचे, लेकिन उस इमारत में हमें कुछ भी खास नहीं दिखाई दिया। जीपीएस की मदद से हम अपने तय स्थान पर पहुँच गए। यह इमारत काफ़ी पुराने तरीके से बनाई गई थी और महामार्ग से लगकर ही थी। तायरा नाम की एक महिला वहाँ हमारी राह देख रही थी। हम दरवाजे से अंदर गए। तायरा के बाजू में एक छोटे कद की महिला खड़ी थी। उन्होंने हंसकर हमारा स्वागत किया और अपना नाम यूकी बताया। वह तुरंत हमारा स्वागत करने के लिए अपनी जगह से उठी और हमें कॉन्फ्रेंस रूम दिखाया। उन्होंने हमें ग्रीन टी और शकुवासा नाम के एक बहुत ही पौष्टिक फल दिया। तायरा हमारे सामने बैठी और उन्होंने हमें पूरा प्लानर दिखाया। यूकी उनके बाजू में ही बैठी थी। उनके पास जो किताब थी, उसमें शहर में रहने वाले लोगों की, उनकी उम्र और क्लब यानी मुआई के अनुसार विभाजित करके लिस्ट बनाई हुई थी। तायरा ने बताया कि ये सभी लोग एक दूसरे की मदद करते हैं और संग में मिलकर रहते हैं। यही ओगिमी की विशेषता है। मुआई एक ही उद्देश्य से शुरू किया गया एक गुट होता है। वह एक परिवार की तरह जीते हैं। तायरा ने बताया कि यह स्वयं सेवा से चलने वाला गुट होता है और इसमें बाकी चीज़ों को पैसे से ज़्यादा महत्व दिया जाता है और इसी वजह से लोग प्रेरित होकर काम करते हैं। इसमें सभी को सम्मिलित होने का मौका मिलता है और सरकार सभी को काम बांट कर देती है। इसकी वजह से सभी के अंदर ऐसी भावना होती है कि वह महत्वपूर्ण है और इस समाज का एक अंग है। आर्ची पेलागो की उत्तरी दिशा के सबसे बड़े टापू कैप हेडो के पहले ओगिमी गाँव आता है। ओगिमी के पहाड़ से हम पूरा ओगिमी शहर एक साथ देख सकते हैं।
यहाँ से देखने पर बहुत कम घर दिखाई देते हैं और ज़्यादातर इलाका हरे पेड़ों से ढका हुआ दिखाई देता है। यहाँ लगभग बत्तीस सौ लोग रहते हैं। सामाजिक जीवन। हमें ओगिमी के एक छोटे से होटल में खाना खाने के लिए बुलाया गया था। हम जब वहाँ पहुँचे तो हमें पता चला कि वहाँ सिर्फ़ तीन ही टेबल आरक्षित करके रखे गए थे। कोई हर्ज नहीं, हम चुराउमी में जाते हैं, वह खाली होगा, यूकी अपनी कार की ओर जाते हुए बोली। अट्ठासी वर्ष के होने के बावजूद वह काफ़ी अच्छे तरीके से कार चला रही थी और इसका उन्हें अभिमान भी था। उनके साथ काम करने वाला उनका सहायक निन्यानवे साल का था और उसने भी हमारे साथ पूरा दिन बिताने का वादा किया था। उनके साथ रहने के लिए हमें कई बार ज़ोर से गाड़ी चलानी पड़ रही थी। हालाँकि वहाँ की सड़कों पर ऐसा करना हमारे लिए थोड़ा कठिन था। बहरहाल, हम जंगल की दूसरी ओर पहुँचे और वहाँ एक होटल में खाना खाने बैठे। मैं ज़्यादा बार होटल में नहीं जाती हूँ, यूकी ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। मैं जो भी खाती हूँ, वह ज़्यादातर मेरे बगीचे में उगाई हुई सब्जियों से बनाया हुआ होता है। मैं मछलियाँ हमेशा अपने पुराने दोस्त तनाका से खरीदती हूँ। यह होटल समुद्र के पास ही था। स्टार वार्स फ़िल्म में जैसा टापू दिखाया था, उसी प्रकार का था। उस होटल के मेन्यू कार्ड में लिखा था कि हम गाँव के बगीचे में उगी जैविक व मौसमी सब्जियों से स्लो फ़ूड बनाते हैं। मुझे लगता है कि खाना जीवन का महत्वपूर्ण अंग नहीं है, यूकी ने अपने विचारों को सबके सामने रखा। उनको बातचीत का शौक था। कई सारी संस्थाओं के प्रमुख पदों पर काम करने की वजह से उनके पास बोलने का तजुर्बा और अधिकार दोनों थे। खाने से आपकी लंबी आयु पर सच में कोई परिणाम नहीं होता है, खाने के बाद मिठाई के छोटे से टुकड़े को मुँह में डालते हुए यूकी ने बताया। असली वजह तो हँसते हँसते जीवन जीना और आज को अच्छे तरीके से बिताना ही है। ओगिमी में बार नहीं है, होटलों की संख्या भी कम है। हमारे यहाँ पर खुशी की व्याख्या अलग है। हमारे यहाँ पर लोग एक दूसरे से सामाजिक केंद्रों में मिलते हैं। शहर के बाजू में सत्रह छोटे छोटे गाँव हैं। हर गाँव के एक प्रमुख होता है। कला, त्योहार, सामाजिक कार्य और लंबी आयु, इन विभागों के लिए एक एक मुख्य आदमी की नियुक्ति की जाती है। यहाँ के लोग लंबी आयु विभाग की ओर ज़्यादा ध्यान देते हैं। हमें एक छोटे से गाँव के एक सामाजिक केंद्र की ओर से न्योता आया था। हमें जिस जगह पर जाना था, वह जगह जानबारू जंगल में थी और पुरानी इमारत थी। वह जगह महत्वपूर्ण भी थी। जानबारू जंगल का बुना गया चैतन्य बुना गया जादुई जीव है। वह जानवारू और अगीमी जंगल और उसके आसपास के शहर में रहते हैं। वह छोटे बच्चे की तरह दिखते हैं और उनके बाल लंबे व लाल होते हैं। उनको जंगल में खासकर गजुमारू यानी बरगद के पेड़ पर रहना पसंद है। उनको समुद्र के किनारे मच्छीमारी करना भी पसंद आता है। ओकिनावा की कई सारी कथाएँ बुन गया चैतन्य के विषय पर ही हैं। वह काफ़ी खुशमिजाज और अनपेक्षित बर्ताव करते हैं। वहाँ के लोग कहते हैं कि बुना गया को पहाड़, नदियाँ, समुद्र, पेड़, पृथ्वी, हवा और जानवर पसंद आते हैं। अगर आपको उनके साथ दोस्ती करनी है तो आपको कुदरत के प्रति आपके मन में जो आदर है, उसे व्यक्त करना पड़ता है।
जन्मदिन की पार्टी। हम उस सामाजिक केंद्र पर पहुँचे। वहाँ लगभग बीस लोग थे और उन्होंने हमारा जोरदार स्वागत किया। उन्होंने हमें बताया कि उनके समूह के सबसे छोटे सदस्य की उम्र तिरासी साल थी। हमने टेबल पर ग्रीन टी के साथ उनसे वार्तालाप भी किया। उसके बाद हम पास के खुले मैदान में आए और वहाँ पर तीन लोगों के जन्मदिन की पार्टी की। उसमें एक महिला निन्यानवे साल की थी, एक चौरानवे साल की थी और बर्थडे बॉय की उम्र निन्यानवे होने वाली थी। हमने गाँव में गाए जाने वाले कुछ गाने गाए और अंग्रेजी में हैप्पी बर्थडे कहकर कार्यक्रम समाप्त किया। निन्यानवे साल की महिला ने मोमबत्ती फूंककर पार्टी में आए लोगों के प्रति आभार व्यक्त किए। हमने घर में ही बनाया हुआ शिकुवासा का केक खाया और जैसे किसी 20-22 साल के लड़के का जन्मदिन मनाते हैं, उसी प्रकार नाचते गाते जन्मदिन मनाया। हमारी ये पहली पार्टी थी, लेकिन वहाँ के हफ़्ते भर के प्रवास की आखिरी पार्टी नहीं थी। हम वहाँ के लोगों के साथ कराओके करने वाले थे। हालाँकि वहाँ के लोग हमसे भी अच्छा गाते थे। हम उनके पारंपरिक समारोह में सम्मिलित हुए, उनके साथ खाना खाया और नाच गाने के साथ उनकी खुशी में शामिल हुए। हर दिन एक साथ खुशी से मनाओ। ओगिमी जीवन शैली में समारंभ को काफ़ी महत्व दिया जाता है। बुज़ुर्ग लोगों में काफ़ी मशहूर खेल गेट बॉल को देखने के लिए हमें बुलाया गया था। इसमें लकड़ी के हाथों से बॉल को मारा जाता है। कम जगह में और कम साधनों के साथ ये खेल खेला जाता है। इसलिए जब चार लोग मिलते हैं तो समय निकालकर इस खेल को खेलने में जुट जाते हैं। वहाँ के लोग आपस में प्रतियोगिताएँ आयोजित करते हैं और सम्मिलित होने के लिए उम्र की कोई शर्त नहीं होती। हम भी खेल में शामिल हो गए, लेकिन दुर्भाग्यवश हमें 104 उम्र की एक महिला ने हरा दिया। सभी लोग मिलकर उन्हें प्रेरणा दे रहे थे और देखते देखते उन्होंने हमारे चेहरे पर आई खुशी को गायब कर दिया। गाँव में रहने वाले लोगों की खुशी के लिए खेल समारोह और सामाजिक तालमेल के साथ आध्यात्मिक विकास को भी महत्व दिया जाता है। ओकिनावा के भगवान। ओकिनावा का महत्वपूर्ण धर्म होता है रिजुक्यू शिंतो। रिजुक्यू ओकिनावा के टापुओं के समूह का नाम है और शिंतो मतलब भगवान की ओर जाने वाला मार्ग। रिजुक्यू शिंतो में चाइना के ताओइज्म, कन्फ्यूशियनिज्म और बुद्धिज्म की कुछ संकल्पनाएँ हैं। शिंतोइज्म ऐसा मानता है कि कुछ लोगों के पास ईश्वरीय चैतन्य प्राप्त करने की क्षमता होती है। इसी के साथ पेड़ पौधे, जानवर, पत्थर और कुदरत की चीज़ों में भी ईश्वरीय चैतन्य होता है, जिसका इंसान पर असर होता रहता है। प्राचीन समय से चले आए इस धर्म के अनुसार ऐसा माना जाता है कि कई सारी आत्माओं से मिलकर इस विश्व की निर्मित हुई है। यह चैतन्य घर में, जंगलों में, पेड़ों में और पहाड़ों में भी होता है। शांत अंतकरण से और धार्मिक विधि के द्वारा हम पवित्र माहौल में उस चैतन्य को आमंत्रित कर सकते हैं। ओकिनावा ऐसे कई सारे पवित्र स्थानों से और जंगलों से भरा हुआ है। इसमें दो महत्वपूर्ण मंदिर भी शामिल हैं। एक है उटाकी और दूसरा है उगांजू। हम उगांजू मंदिर गए थे। यह एक छोटा सा मंदिर है, जिसके बाजू में एक झरना है। काफ़ी सारी खुली हवा और रोशनी इसकी विशेषता है।
धूप की खुशबू सभी ओर फैली हुई होती है। उटाकी मंदिर पत्थरों से बनाया गया है और वहाँ पर लोग पूजा करने जाते हैं। उनका ऐसा मानना है कि वहाँ पर आत्माएँ जमा होती है। ओकिनावा धर्म में महिलाओं को पुरुषों से ज़्यादा सक्षम माना जाता है। यूतै ऐसी महिलाएँ होती है जिनके माध्यम से आत्माओं से संपर्क बनाया जा सकता है। जापान में पूर्वजों की पूजा करना उनकी दिनचर्या का हिस्सा है। घर के सबसे बड़े बेटे के घर में एक छोटे से मंदिर में इन पूर्वजों की पूजा और प्रार्थना की जाती है। माबुई हर इंसान में ईश्वर का अंश यानी माबुई होता ही है। यह चैतन्य का अंश होता है और हमारे जीवन का असली स्रोत होता है। यह चैतन्य अमर होता है और हमारे अस्तित्व की असली पहचान होता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि किसी मृत इंसान की आत्मा जीवित इंसान में अटक जाती है। किसी की अचानक मौत हो जाए तो ऐसा होने की संभावना ज़्यादा होती है। खासकर किसी की कम उम्र में मौत होती है तो उसकी आत्मा मृत्यु लोक से जाने के लिए तैयार नहीं होती। वे ऐसा मानते हैं कि सिर्फ़ छूटने से भी एक इंसान की आत्मा दूसरे इंसान के शरीर में प्रवेश कर सकती है। कोई दादी माँ अपनी पोती को दी हुई अंगूठी से भी उसके शरीर में प्रवेश करती है। इतना ही नहीं, वह फ़ोटो के माध्यम से भी प्रवेश करती है। जितने बुज़ुर्ग उतने सशक्त। ओगिमी में हमारे दिन भले ही व्यस्त थे, लेकिन फिर भी आरामदायी थे। हम वहाँ के लोगों की तरह काम कर रहे थे। वैसे देखा जाए तो यहाँ के लोग हमेशा व्यस्त रहते हैं और कुछ ना कुछ काम करते रहते हैं, लेकिन गौर से देखा जाए तो वह काफ़ी शांत और तनाव रहित दिखाई देंगे। वह सभी अपनी IKIGAI के हिसाब से काम करते हैं, लेकिन कहीं पर भी कोई भागदौड़ या जल्दबाजी नहीं होती है। वह खुशी के साथ काम करते हैं। साथ ही दो साल पहले वाशिंगटन बर्नप के बताए उस सिद्धांत का पालन भी करते हैं, जिसके अनुसार अगर आपको हमेशा खुश रहना हो तो कोई ऐसा लक्ष्य जिसके लिए आपके दिल में बेपनाह मोहब्बत हो और हमेशा कुछ ना कुछ हासिल करने की चाह चाहिए। ओगिमी में अपने आखिरी दिन हम शहर के पास स्थित एक बाज़ार में खरीदारी करने के लिए गए। उस जगह पर सब्ज़ी, ग्रीन टी, शकुवासा का रस और चैतन्य से भरा हुआ पानी पीने को मिलता है। उन बोतलों पर लिखा होता है, लंबी आयु के लिए पानी। हमने वह लंबी आयु देने वाला पानी खरीदा और समुद्र की ओर देखकर इस आशा से वह पानी पिया कि उस पानी की वजह से हमें भी लंबी आयु प्राप्त होगी और हमें भी अपना IKIGAI मिलेगा। इसके बाद हमने बुन गया का फ़ोटो लिया और फिर वहाँ पर लिखे हुए तमाम संदेश पढ़ने की शुरुआत की। अस्सी की उम्र में भी मैं छोटा ही था। जब मैं नब्बे साल का होने के बाद तुम्हें मिलने आऊँ तो मुझे सौ साल तक रुकने की सलाह देना। वयस्क और सशक्त। आपकी उम्र कितनी भी बढ़ जाए, कभी भी अपने बच्चों पर निर्भर ना होना। अगर आप लंबी आयु और स्वास्थ्य की खोज में हो तो आपका हमारे गाँव में स्वागत है। यहाँ आपको कुदरत का वरदान मिलेगा। हम दोनों मिलकर लंबी आयु के राज को उजागर करेंगे। Ogimi federation of senior citizen clubs.
मुलाकात। हम जब वहाँ पर थे, तब हमने कई लोगों से बातचीत की। उस दौरान हमने वहाँ के बुज़ुर्ग लोगों से उनकी लंबी आयु, तत्व ज्ञान और IKIGAI के राज पूछे। हमने उनसे कहा कि हमें उस पर एक डॉक्यूमेंट्री बनानी है, साथ ही उसे किताब में भी शामिल करना है। उन लोगों ने जो राज बताए, वह इस प्रकार थे। नंबर एक, चिंता ना करें। लंबी आयु का राज है चिंता ना करना, मन से सदा युवा रहना और मन को कभी भी बूढ़ा ना होने देना। खुले मन से और हँसते हँसते सामने आए इंसान का स्वागत करें। अगर आप खुले मन से और हँसते हँसते लोगों के सामने जाएँगे तो आपको पोतों समेत सभी लोग आपसे मिलने के लिए उत्साहित रहेंगे। अगर आपको चिंता दूर करनी है तो उसका सबसे आसान तरीका है लोगों के साथ घुल मिल कर रहना और उनसे बातचीत करना। मैं यह रोज करता हूँ। मैं लोगों के पास जाता हूँ और प्रणाम करके बातचीत की शुरुआत करता हूँ। अंत में दोबारा मिलने का आश्वासन भी देता हूँ। फिर मैं घर आकर अपने बगीचे में लगी सब्जियों की देखभाल करता हूँ और दोपहर में दोस्तों से मिलता हूँ। हम सभी इकट्ठा होते हैं। हम मिलने के लिए वजह नहीं ढूंढते और मिलने के बाद समस्याएँ नहीं खोजते। इकट्ठा होना और मज़ा करना ही हमारा एकमात्र उद्देश्य होता है। नंबर दो, अच्छी आदतें। सुबह छः बजे उठकर बगीचे में उगी सब्जियों की ओर देखना मुझे बहुत पसंद आता है। मैं वहाँ जाकर अपने लगाए हुए टमाटरों और मैंडारिन संतरों को देखता हूँ। ऐसा करने से मुझे शांति और खुशी महसूस होती है। एक घंटा बगीचे में बिताने के बाद मैं घर आकर नाश्ता करता हूँ। मैं अपनी सब्ज़ी खुद अपने बगीचे में उगाती हूँ और अपने लिए खुद खाना पकाती हूँ। यही मेरा IKIGAI है। बूढ़ी होने पर भी अपनी बुद्धि को तेज रखने की कला आपकी उंगलियों में है। अगर आपने अपने हाथ चालू रखे, जानी सदा सक्रिय रहे तो यकीनन आप सौ साल जिएँगे। मैं अलार्म लगाकर ठीक चार बजे उठता हूँ। उसके बाद कॉफ़ी पीता हूँ, फिर हल्का सा व्यायाम करता हूँ। इस व्यायाम की वजह से मुझे दिन भर के लिए ऊर्जा मिलती है। मैं हर चीज़ को थोड़ा थोड़ा खाता हूँ। मुझे लगता है यही मेरी लंबी आयु का राज है। मुझे खाने में अलग अलग पदार्थ अच्छे लगते हैं, इससे मज़ा आता है। अगर आपने काम करना बंद किया तो आपका शरीर खत्म हो जाता है। मैं उठते ही बुटसुडन में धूप लगाता हूँ। आपको हमेशा अपने पूर्वजों का स्मरण करना चाहिए। मैं सुबह की शुरुआत प्रार्थना से करता हूँ। मैं रोज सुबह जल्दी उठता हूँ और सुबह का समय बगीचे में सब्जियों के साथ बिताता हूँ। मैं हफ़्ते में कम से कम एक बार दोस्तों के साथ नाचता हूँ। मैं रोज व्यायाम करता हूँ और टहलने के लिए जाता हूँ। मैं रोज बिना चूके ढाई सौ प्रकार का व्यायाम करता हूँ। सब्ज़ियाँ खाता हूँ। सब्ज़ियाँ आपको लंबी आयु देती है। लंबी आयु के लिए तीन चीज़ें ज़रूर होती है: व्यायाम, अच्छा आहार और मित्र परिवार।
नंबर तीन, अपनी दोस्ती को रोज सींचें। दोस्तों के साथ रहना ही मेरा IKIGAI है। हम रोज मिलते हैं और गपशप करते हैं। मेरे लिए यही सबसे महत्वपूर्ण बात है। मुझे पता होता है कि कल हम दोबारा यहीं पर मिलेंगे और यह बात मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। दोस्तों और पड़ोसियों के साथ रहना ही मेरे लिए सबसे आनंदित करने वाली बात है। अपनी पसंद के लोगों के साथ बातचीत करना ही मेरी लंबी आयु का राज है। मैं जब भी रास्ते से जाता हूँ तो स्कूल जाने वाले बच्चों को हेलो करता हूँ और जल्दी मिलेंगे ऐसा भी कहता हूँ। जो लोग कार से जाते हैं, उनका अभिवादन करता हूँ और उनसे कहता हूँ, गाड़ी धीमे चलाएँ। सात बज के बीस मिनट से लेकर आठ बज के पंद्रह मिनट बजे तक मैं घर से बाहर रहता हूँ। सभी से मिलता हूँ और जब सभी निकल जाते हैं तो अपने घर लौटता हूँ। एक साथ गाना गाना और चाय पीते पीते पड़ोसियों से गपशप करना मेरे विचार से मेरे जीवन की ये दो सबसे अच्छी बातें हैं। मैं रोज सुबह पाँच बजे उठता हूँ, समुद्र के किनारे टहलने जाता हूँ, फिर दोस्तों के पास जाकर चाय पीता हूँ। लोगों से मिलना और उनके साथ अलग अलग जगहों पर जाना ही मेरी लंबी आयु का राज है। नंबर चार, आराम से जिएँ। आराम से और इत्मीनान से जीना ही मेरी लंबी आयु का राज है। अगर आप जल्दबाजी नहीं करेंगे तो यकीनन लंबी आयु पाएँगे। मैं कौड़ियों से चीज़ें बनाता हूँ, वही मेरी IKIGAI है। मैं सुबह जल्दी उठता हूँ और प्रार्थना करता हूँ। उसके बाद मैं व्यायाम और नाश्ता करता हूँ। सात बजे मैं काम की शुरुआत करता हूँ। पाँच बजे तक या जब तक मन करता है तब तक काम करता हूँ और उसके बाद दोस्तों से मिलने जाता हूँ। रोज नई नई चीज़ें करना और हमेशा व्यस्त रहते हुए एक समय में एक ही काम करना, यही मेरी लंबी आयु का राज है। मैं किसी भी काम को अपने ऊपर हावी नहीं होने देता हूँ और यही सबसे महत्वपूर्ण बात है। जल्दी सोएँ, जल्दी उठें और लंबी आयु पाएँ। रोज सुबह टहलने जाएँ, छोटी छोटी चीज़ों में भी आनंद लेने की कला सीखें और शांति से जिएँ। धूप हो, बारिश हो या सर्दी हो, हर वक्त अपने दोस्तों के साथ बिताएँ। नंबर पाँच, सकारात्मक बने। रोज सुबह उठने के बाद मैं अपने आप को बताता हूँ कि आज का दिन स्वस्थ और ऊर्जा से भरा हुआ है और मैं उसका पूरा फ़ायदा लूँगा। मैं पचानवे साल की हूँ, लेकिन अपने आप को युवा ही समझती हूँ। मुझे अभी भी बहुत सारी चीज़ें करनी है। हंसिए, हंसना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। मैं जहाँ भी जाती हूँ, हमेशा हंसती रहती हूँ। मैं सौ साल तक जीऊँगी, यही मेरी प्रेरणा है। ओगिमी जीवन की सबसे महत्वपूर्ण बात है सदा खुश रहना। मुझे इस समाज से जो भी मिला है उसे वापस देना ही मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण है। इसलिए मैं हमेशा सामाजिक कार्यों में सम्मिलित होता हूँ। मैं दोस्तों के लिए हमेशा अपनी कार तैयार रखता हूँ। इसमें कोई राज नहीं है, जीते रहना ही इसके पीछे का राज है।
ओगिमी जीवन शैली। हमने जिन जिन लोगों से बात की, उन सभी के पास खुद के सब्जियों के बगीचे थे, चाय के बागान थे, आम और शिकुवासा के बगीचे थे। हर एक के अपने पड़ोसियों के साथ काफी घरेलू संबंध थे और वह एक दूसरे की काफी अच्छे तरीके से देखभाल करते थे। वह हमेशा समारंभ करते थे, छोटी छोटी बातों में आनंद लेते थे। नाच गाना और संगीत उनके जीवन का महत्वपूर्ण अंग था। वह सभी एक या एक से अधिक उद्देश्यों से प्रेरित थे। उन सभी को अपना IKIGAI स्पष्ट था और वह उन चीज़ों का तनाव नहीं लेते थे। उनको अपनी संस्कृति और परंपराओं का अभिमान था। काम कितना भी छोटा क्यों ना हो, वह उसे उतने ही उत्साह के साथ पूरा करते थे। यहाँ के लोगों को जुई मारू मतलब एक दूसरे के साथ घुल मिलकर जीना अच्छा लगता था। वह खेती से लेकर इमारत बांधने जैसे हर काम में एक दूसरे की मदद करते थे। हमारे वहाँ से निकलने के एक दिन पहले वाली रात को खाना खाते वक्त मियागी ने बताया कि सभी लोग मिलकर आपके लिए एक घर बना रहे हैं और अगली बार आने पर आप उस घर में रह सकते हैं। वह हमेशा व्यस्त रहते हैं, लेकिन व्यस्त रहते हुए भी आराम से रहने की कला उन्हें अच्छी तरीके से आती है। किसी बगीचे में बेंच पर खाली बैठे हुए कोई बुजुर्ग हमें कहीं पर भी दिखाई नहीं दिए। वह हमेशा घूमते रहते हैं, किसी से मिलते रहते हैं, गेट बॉल खेलते रहते हैं या कराओके गाते रहते हैं।